कंगना रोज चर्चा में बनी रहती है आज एक और खबर आ रही है कि कंगना को defamation case का सामना करना पड़ेगा उन पर defamation case फाइल किया जा रहा है यह defamation case जो है जावेद अक्तर फाइल कर रही है जी हाँ आपको याद होगा कंगना का इंटरव्यू जिसमें उन्होंने कहा था कि कैसे जावेद अक्तर ने उनको अपने घर पर बुला कर इस बात के लिए थ्रेट किया था कि तुम जो है राकेश रोशन के परिवार से रितिक रोशन के परिवार से माफी मांगो आपको याद होगा कंगना के एक्स और कंगना का मुद्दा जो है कंगना ने रितिक रोशन को लेकर बहुत सारी बाते कही थी और इसी मुद्दे की और जो है जब उन्होंने इंटरिव्यू दिया हार ही में तब उन्होंने बताया कि कैसे एक महेश भट का किस्सा जो उन्होंने बताया था कि कैसे जूता उठाकर फैका था और एक दूसरा ये जो किस्सा कि जावेद अक्तर ने उन्हें घर पे बुला कर थ्रेट किया था अब जावेद अक्तर जो हैं defamation case कंगना पर फाइल कर रहे हैं उनका यह कहना है कि बस अब बहुत हो गया कितने समय से मैं सुने जा रहा हूं लेकिन अब मुझे लगता है कि ये सरी speculation पर एक लगाम लगाने का समय आ गया है उसको बंद करने का समय आ गया है तो एक खबर आ रही है जिसके अनुसार जो है और वो इसको लीगली ही आगे लेकर जाना चाते हैं, क्योंकि उनका ये कहना है कि ऐसा कभी कुछ हुआ ही नहीं था, कभी स्था कि कोई थ्रेट जो है कंगना को दी ही नहीं गई थी. कंगना ने क्या कहा था अपने इंटर्वियू में, मैं आपको वो कोट भी पढ़िके सुनाती हूँ. Once, Javed Akhtar had called me to his house and told me that Rakesh Roshan and his family are very big. If you don't apologize to them, you will have nowhere to go. They will put you in jail and eventually the only path would be that of destruction. You will commit suicide. These are his words. Why did he think if I don't apologize to you, will have nowhere to go. They will put you in jail and eventually the only path would be that of destruction. You will commit suicide. These were his words. Why did he think if I do not apologize to Ritik Roshan, I will have to commit suicide. He shouted and yelled at me. I was shaking in his house. He told me to go to jail and go to jail and then you will suicide. This was his comment on the Javed Akhtar and now Javed Akhtar is a defamation case. और इसको लीगली आगे लेकर जाएंगे और उनका ये कहना है कि out of court settlement जो है बिलकुल नहीं होगा तो sources के हवाले से एक ख़बर आई है कि Javed Akhtar defamation case जो है कंगना के खिलाब फाइल करेंगे. कंगना बहुत सारी case जो है अंधिरी court, bandra court ये दो case जो है पहले ही चल रही है और अलग-अलग जगा से जो है दो एक वकील ने और एक casting director ने एक case किये थे कि कंगना जो है धार्मिक जिसे कहा जाए माहोल बिगाडने की कोशिश कर रही है दो समुदायों को भढ़काने की कोशिश कर रही है और अब ये नए case की ख़बर जो है आ रही है